हाय दोस्तों, कैसे हो आप लोग? iOS 17 Apple ने रिलीज़ किया है और इसके साथ काफ़ी नए नए फीचर्स भी एप्पल ने रिलीज़ किया है। लेकिन iOS 17 के अंदर जो डिवाइस सपोर्टेड है उन्हीं के अंदर ये फीचर आपको देखने मिल जाएगा। तो कौन-कौन सा फीचर देखने मिलता है, आइए इस वीडियो के अंदर एक एक करके चेकआउट करते हैं। अगर आप लोग चैनल के ऊपर नए हैं, वीडियो अगर अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो ज़रूर सब्सक्राइब कर लीजिए, इसी तरह का कंटेंट आप लोगों को देखने मिल जाएगा। सबसे पहले इसके अंदर जो फीचर है वो कॉल्स के अंदर जो बहुत ज़्यादा अनलिमिटेड कॉल्स का इंक्रीज़ किया है, लेकिन इसको मैंने दोबारा इसलिए लिया, बहुत सारे यूजर्स का कहना है भाई इसके अंदर जो है कॉल लिस्ट हमारे को कम देखने मिल रहा है, तो जैसे अपडेट करेंगे तो तुरंत नहीं आएगा। इसके लिए लगभग वाईफाई से कनेक्ट रखेंगे पूरी रात भर, तो लगभग उसके बाद आपको देखने मिल जाएगा। और कभी-कभी 2-3 घंटे में मुझे देखने मिल रहे हैं मेरे सारे आईफोन्स के ऊपर। ये कॉल लिस्ट जो है आपको 6 महीना, 8 महीना, 1 साल, 2 साल तक कॉल लिस्ट भी जो है देखने मिला है मुझे। लेकिन आप लोग ज़रूर कमेंट्स करना आप लोगों के फ़ोन के अंदर कॉल लिस्ट के अंदर क्या-क्या प्रॉब्लम देखने मिल रहा है। और इस वीडियो के अंदर जो फीचर है आप लोग यूज़ कर रहे हैं, कुछ फीचर यूज़ करने में अगर आपको दिक्कत या प्रॉब्लम आ रहा है तो मेरे इंस्टा पे फॉलो करके स्क्रीनशॉट भेज सकते हैं, उस, उसको किस तरह से यूज़ करना है मैं आप लोगों को बताने वाला हूँ। और इसके बाद जो फीचर आपको देखने मिलता है वो है name drop. Name drop करने के लिए डायरेक्टली अगर इस तरह से इस फ़ोन को इस तरह से रखेंगे तो सबसे पहले आपका फ़ोन जो है कनेक्ट होगा। इसके बाद जैसे लेके जाएंगे तो आपका जो कॉन्टैक्ट नंबर है इस तरह से जो है शेयर हो जाएगा। इस साइड पे रखने से भी होगा और इस तरह से रखने से भी होगा। इसके बाद जो है आपको एयर ड्रॉप करना चाहते हैं तो एयर ड्रॉप कर पाएंगे। जैसे इस फोटो के ऊपर आया, आने के बाद जैसे मैं इसके ऊपर लेके जाऊँगा तो मेरा जो है एयर ड्रॉप हो जाएगा। इसके लिए मुझे अलग से मुझे फ़ोटो सेलेक्ट करके भेजने की ज़रूरत नहीं। तो इस जगह पे देख सकते हैं फ़ोटो आ गया। तो अपना जो name drop, शेयर ड्रॉप इस जगह से कर सकते हैं और इस जगह पे आपको देखने मिलेगा शेयर। अगर आप चाहे तो दोबारा इसको शेयर कर सकते हैं। तो देख सकते हैं फिर दोबारा इस फ़ोन के ऊपर आ गया। नेक्स्ट इसके अंदर आपको कॉन्टैक्ट poster के अंदर, तो कॉन्टैक्ट poster को यूज़ करना है। जैसे इसके अंदर कॉन्टैक्ट poster मैंने ऐड नहीं किया। सबसे पहले कॉन्टैक्ट poster को यूज़ करने के लिए आप कॉन्टैक्ट poster के ऊपर क्लिक कर सकते हैं, आप एडिट के ऊपर भी क्लिक कर सकते हैं। तो सबसे पहले मैं कॉन्टैक्ट poster के ऊपर क्लिक कर लेता हूँ। इस जगह पे प्लस आइकन के ऊपर क्लिक करके कैमरा ओपन करके अपना पोस्टर बना सकते हैं, फोटो के अंदर जाके बना सकते हैं, इमोज की इमोजीज के अंदर जाके अपना इमोजीज भी इसके अंदर ऐड कर सकते हैं। और इस जगह पे अपना लेटर रखना चाहते हैं तो कौन सा नाम है उसका फर्स्ट लेटर आप रख सकते हैं। और इस जगह पे अगर फ़ोटो ऐड करना चाहते हैं तो डायरेक्ट फ़ोटो पे जाइए। फ़ोटो के जाने के बाद इस जगह पे आपको लाइव फ़ोटो देखने मिलेगा, न्यूट्रल और इसके बाद जो है आपका फेवरेट और इसके बाद ऑल। तो जो भी आपको सिलेक्ट करना है पहले आपको सिलेक्ट करना पड़ेगा। तो जैसे इस जगह पे आ गया, मैं इस फोटो को मैंने सिलेक्ट कर लिया। इसका बैकग्राउंड आप रखना चाहते हैं तो रख सकते हैं, अगर इसका बैकग्राउंड नहीं रखना चाहते हैं तो इस तरह से आपका फिल्टर आप चेंज कर सकते हैं। जैसे फिल्टर मैंने चेंज कर दिया, जैसे मैंने इसको सेट कर दिया, इसके बाद ऐड पे करना है। तो इस जगह पे मेरा जो है कॉन्टैक्ट poster जो है सेट हो जाएगा और जब कॉल आएगा तो इस तरह का मुझे पॉपअप देखने मिल जाएगा और इसके बाद आपको कंटिन्यू करना है। तो जैसे मैं इस जगह पे कॉल लगाया आप देख सकते हैं और मेरा कॉल आ गया। तो इस तरह का कॉल आपको देखने मिल जाएगा। लेकिन आप बोलेंगे भाई इसका बैकग्राउंड चेंज नहीं हुआ, ये कॉन्टैक्ट अलग है, जो आपको मैं बताया वो अलग है।
और नेक्स्ट आपको मैसेज के अंदर, जैसे मैसेज के अंदर जाते हैं इस जगह पे क्लिक करते हैं तो कैमरा, फोटो, स्ट्रिक, कैश काफ़ी सारे ऑप्शन देखने मिलता है। लेकिन इस जगह से जो है आप अपना ऑडियो को भी भेज सकते हैं आई मैसेज के जरिए से। और इसको स्टॉप करूंगा और जैसे मैं सेंड करता हूं तो ये चला जाएगा। इसके बाद जो मैसेज के अंदर आपको देखने मिलेगा काफ़ी टाइप, फास्ट टाइपिंग आपको देखने मिल जाएगा। और मैसेज के अंदर जो कीबोर्ड है इसके ऊपर जैसे आप होल्ड करते हैं तो काफ़ी सारे लैंग्वेज इस जगह पे दिया है, जैसे Hindi है, उसके बाद इसके अंदर तेलुगु है, उर्दू है और इसके अंदर काफ़ी सारे हैं। लेकिन जब से आप कीबोर्ड सेटिंग्स के अंदर जाएंगे तो इस जगह पे जो मुझे देखने मिल रहा है तो इसके अंदर जो है मुझे ये इंग्लिश छोड़ के तीन ही मुझे देखने मिल रहे हैं। लेकिन आपके फ़ोन के अंदर कौन-कौन सा देखने मिल रहा है ज़रूर आप लोग कमेंट्स में बताइए। और इसके बाद जो नेक्स्ट फीचर आपको मिलता है वो भी आई मैसेज के अंदर ही आपको मिलता है, चेक इन। चेक इन जो है एक लोकेशन शेयर करना, जैसे आपके घर के अंदर कोई फैमिली मेम्बर, आपका दोस्त अगर आपसे छोड़ के किसी जगह पे जा रहे हैं तो वो एक मैसेज भेज सकते हैं आपके फ़ोन के अंदर। जब वो घर को पहुंच जाएगा तो आपके फ़ोन के अंदर जो आई मैसेज है नोटिफिकेशन आएगा जो हाँ वो सही तरीके से पहुंच गया। जैसे बोल के बताते हैं इस जगह पे जो है आपके फ़ोन के अंदर आई मैसेज के ज़रिए से नोटिफिकेशन आ जाएगा। तो ये एक अच्छा फीचर है, लेकिन मैंने इसको अनेबल किया, यूज़ किया, लेकिन ये सही तरीके से काम नहीं कर रहे और सेंड भी नहीं हो रहे। और इसके साथ मैसेज के अंदर जैसे आते हैं, जैसे फ़ोटो लिखते हैं, इस फोटो का लोगो जो है इस जगह पे आपको देखने मिलता है। नेक्स्ट अगर iOS 17 दोनों फ़ोन के अंदर आप यूज़ कर रहे हैं और दोनों के अंदर मैं Siri के अंदर आया तो Siri के अंदर इस जगह पे फ़र्क देखने आपको मिल रहा है। इस जगह पे ऑफ है और इस जगह पे मैंने हे Siri करके रखा है, लेकिन इसको आपको जो है सेटिंग करना पड़ेगा, तब ये जो हे Siri और ओनली Siri बोलने से आपका काम करेगा। किस तरह से, सबसे पहले आपका जो आईफोन है, आईफोन का जो लैंग्वेज है इसको आपको सिलेक्ट करके इंग्लिश यूनाइटेड किंगडम पे रखना पड़ेगा। जैसे इसको रखते हैं, रखने के बाद आपका जो Siri का वॉइस है वो आप इंडिया के अंदर भी रख सकते हैं। इसके बाद ये ऑप्शन आपको देखने मिलेगा, तो इसके ऊपर जब क्लिक करेंगे इस जगह पे आपको तीन ऑप्शन देखने मिलेगा। पहला तो आपको Siri, उसके बाद हे Siri, इसके बाद ऑफ। तो अगर ऑफ रखना चाहते हैं रख सकते हैं, हे Siri बोलेंगे तो आपका हे Siri काम करना शुरू हो जाएगा, और अगर आप Siri बोलेंगे तो भी आपका काम करना शुरू हो जाएगा। Siri प्ले सॉन्ग म्यूजिक, तो जैसे आप इस तरह से आपका Siri को सेटअप कर लेंगे, करने के बाद हे Siri पे भी काम करेगा और Siri पे भी काम करेगा। तो देख सकते हैं दोनों के ऊपर ही काम कर रहे हैं। तो पहले आपको इस सेटिंग को चेंज करना पड़ेगा, तब ये काम करेगा। नेक्स्ट जो फीचर आपको देखने मिलेगा वो है सेटिंग्स, और इसके बाद जनरल और अबाउट। अबाउट के अंदर आपको मिलता है कवरेज। कवरेज के अंदर जाने के बाद इस जगह पे आपको ये सारे डिवाइस देखने मिलता है, लेकिन जो डिवाइस आपका वारंटी है वो भी देखने मिलेगा, जो वारंटी के बाहर है वो भी आपको देखने मिलेगा। और नेक्स्ट जो फीचर आपको देखने मिलता है वो है एप्पल वॉच और आईफोन अगर आपने पेयर करके रखा है तो एक फीचर आपको देखने मिलता है। इसके लिए आपको जाना पड़ेगा कंट्रोल सेंटर। इस जगह पे आपको देखने मिलता है ping my watch. Ping my watch को जो किस तरह से यूज़ करना है, पिंग माई वॉच को यूज़ करने के लिए जैसे आप कंट्रोल सेंटर के अंदर आएंगे इस जगह पे पिंग माई वॉच, तो पिंग माई वॉच के अंदर जैसे मैं टैप करता हूँ तो इस तरह का जो फीचर आपको देखने मिल जाएगा वॉच के अंदर। इसके बाद जो नेक्स्ट चेंजेस आपको देखने मिलेगा वो है setting, privacy, security, location service और इसके नीचे आपको मिलता है सिस्टम सर्विस। और इस जगह पे जब ऊपर देखेंगे तो फर्स्ट आपको इस जगह पे देखने मिलेगा अलर्ट शॉर्टकट ऑटोमेशन। तो ये पहले आपको iOS 16 के अंदर देखने नहीं मिल रहा था, तो ये फीचर आपको देखने मिल जाएगा। और नेक्स्ट सेटिंग और पासवर्ड, पासवर्ड के अंदर जैसे जाते हैं, जाने के बाद इस जगह से फेस आईडी से अनलॉक करना पड़ेगा और इस प्लस आइकन के ऊपर जब क्लिक करते हैं तो इस जगह पे आपको देखने मिलता है न्यू पासवर्ड और इस जगह पे आपको मिलता है न्यू शेयर ग्रुप। तो आप अगर आपने शेयर ग्रुप करना चाहते हैं किसी फैमिली मेम्बर, किसी अच्छे दोस्त के साथ, तो इस जगह पे कर पाएंगे। न्यू अगर पासवर्ड को भी ऐड करना चाहते हैं तो इस जगह पे आप कर पाएंगे। और इसके बाद जो नेक्स्ट फीचर आपको देखने मिलता है वो है stand by mode. Stand by mode आपको देखने मिलेगा iPhone 14 series, iPhone 13 series, iPhone 12 series के ऊपर, iPhone 11 और, और इसके नीचे जो iOS 17 सपोर्टेड वाला डिवाइस है सभी के ऊपर स्टैंड बाय मोड देखने मिलेगा। लेकिन स्टैंड बाय मोड यूज़ करने के लिए आपके पास एक स्टैंड होना चाहिए। अगर उस स्टैंड के ऊपर फ़ोन को रखेंगे और चार्जिंग केबल के ऊपर चार्जिंग को लगाएंगे तब स्टैंड बाय मोड यूज़ कर पाएंगे। चाहे आपके पास मैगसेफ वाला नहीं होगा तभी चलेगा। इसके बाद आपको जो फीचर देखने मिलता है म्यूज़िक, और म्यूज़िक के अंदर जैसे जाते हैं तो म्यूज़िक के अंदर काफ़ी कुछ नए चेंजेस और काफ़ी कुछ नए लिरिक्स, कलर्स आपको देखने मिल जाएगा। इसके अंदर क्रॉस फीड भी देखने मिल जाएगा और इस जगह पे आके अपना एयर प्ले को भी यूज़ कर पाएंगे। एयर प्ले को जब यूज़ करेंगे तो इस जगह पे अपना एप्पल टीवी, मैकबुक, अगर आपके पास एयरपॉड, जो भी डिटेल्स है इस जगह पे शो होगा। और जैसे थ्री डॉट्स के ऊपर क्लिक करते हैं तो इसका एनिमेशन थोड़ा सा आपको चेंज देखने मिल जाएगा। और क्रॉस फीड का फीचर के लिए आपको जाना पड़ेगा सेटिंग्स और इसके बाद म्यूज़िक। म्यूज़िक के ऊपर आने के बाद इस जगह पे क्रॉस फीड मिलता है, पहले इसको ऑन करना पड़ेगा और इसके बाद जो है वन सेकेंड से लेके ट्वेल्व सेकेंड आपको देखने मिलता है। तो एक गाना खत्म होने के बाद दूसरे गाने का जो डिस्टेंस है इस जगह से इसको ऑन करके यूज़ कर पाएंगे। और नेक्स्ट जो फीचर इसके अंदर देखने मिलेगा वो काफ़ी अमेजिंग फीचर है, वो है ईयरपॉड्स। सबसे पहले इसको मैं ओपन कर लेता हूँ। तो जैसे मैंने इसको ओपन कर लिया तो मेरे आईफोन के साथ एक कनेक्ट हो गया। कनेक्ट होने के बाद इस जगह पे देख सकते हैं ये स्क्रीन जो है ये वाइट स्क्रीन है। तो मैं इसको जैसे डार्क करूंगा तो डार्क करने के बाद जैसे ही दोबारा इसको मैं कनेक्ट करने वाला हूं, इसका जो पॉपअप है वो आपको डार्क देखने मिल जाएगा, वाइट और ब्लैक दो भी देखने मिल जाएगा। इसके बाद जो देखने मिलेगा AirPods के अंदर ही, जैसे AirPods आपने कनेक्ट कर लिया और इसके बाद जाते हैं सेटिंग्स के ऊपर। सेटिंग्स के अंदर जाने के बाद आपको जो है अपना AirPods के ऊपर क्लिक करना है और इस जगह पे आपको चार ऑप्शन देखने मिलता है। पहले तीन ऑप्शन देखने मिल रहा था, इस जगह पे जो ये ऑप्शन एप्पल ने ऐड किया है और इसको ऐड करने से क्या है, इसको यूज़ करना काफ़ी यूज़फुल है। इसलिए यूज़फुल है अगर बैकग्राउंड में कोई भी बात कर रहे, कौन सा भी बात कर रहे तो उसको सुनाई देगा। और ये जो फुल नॉइज़ कैंसिलेशन था तो बैकग्राउंड का जो नॉइज़ है वो बिल्कुल कैंसिल करता था, लेकिन इसको आप यूज़ कर पाएंगे। आपका नॉइज़ कैंसिल तो होगा, लेकिन कोई अगर बात भी कर रहे वो भी जो है आपको क्लियर ही सुनाई देगा। तो ये काफ़ी बड़ी फीचर आपको देखने मिलता है। और इसके आखिर में आपको जो है इसका न्यू फर्मवेयर आपको देखने मिलता है। तो न्यू फर्मवेयर आया है तो इसको अपडेट कर लीजिए चार्जिंग पोर्ट पे लगा के, या इसके अंदर कुछ सॉन्ग्स वगैरह सुनते हैं तो उसके अंदर भी जाके ये अपडेट हो जाएगा। और इस जगह पे आपको जो है कॉल एंड का भी ऑप्शन दिया है, दोनों में से कौन सा आप सिलेक्ट करके इसके अंदर आप रख सकते हैं। और जैसे आपका AirPods तो कनेक्ट है, कनेक्ट होने के बाद जैसे इस म्यूज़िक के ऊपर क्लिक करते हैं तो इसके ऊपर क्लिक करने के बाद इस जगह से अपना जो है इसका चार्जिंग कितना है, केस का चार्जिंग कितना है, शेयर ऑडियो, तो इस जगह से भी आप शेयर ऑडियो कर सकते हैं। और इसके बाद जैसे ईयरबड्स के ऊपर क्लिक करते हैं, क्लिक करने के बाद भी इस जगह पे आपको ये तीन ऑप्शन देखने मिलता है। और जैसे इसके ऊपर क्लिक करते हैं आपको चार ऑप्शन देखने मिलेगा। और इसके ऊपर क्लिक करने के बाद आप जो है काफ़ी आपको यूज़फुल जो फीचर मैं बताया उसको यूज़ कर पाएंगे। और ये जो ईयरबड्स का जो फीचर है, अगर आपके पास टू है तो टू के अंदर ये फीचर आपको देखने नहीं मिलेगा। टू के अंदर फीचर सिर्फ इसके अंदर जाके जो इसका नया फर्मवेयर है ये अपडेट कर लीजिए, तो यही चीज़ देखने मिलेगा। अगर आपके पास थ्री है और प्रो है और प्रो टू है तो उसके अंदर जाके आप लोग इस फीचर को यूज़ कर पाएंगे। और इसके बाद जो नेक्स्ट फीचर है वो है Apple Maps के अंदर। और Apple Maps ऑफलाइन के अंदर भी काम करता है, लेकिन इंडिया के अंदर काम नहीं कर रहा है। और इस जगह पे जैसे ऑफलाइन मैप्स के ऊपर क्लिक करता हूँ तो इस जगह पे दिखाता है offline map not available offline maps. तो इस जगह पे आप इंडिया के अंदर यूज़ नहीं कर पाएंगे, बाकी जो कंट्री के अंदर कर सकते हैं, लेकिन इंडिया के अंदर भी लाना चाहिए, तो तभी तो मज़ा आएगा आईफोन यूज़ करने का। और नेक्स्ट इसके अंदर आपको देखने मिलता है Spotlight के अंदर। Spotlight जैसे सर्च करते हैं, जैसे शॉर्टकट्स खाली मैंने लिखा है, लिखने के बाद इस जगह पे देख सकते हैं सारे चीज़ आ गया। और इसके नीचे जैसे लेके जाएंगे तो इस जगह पे आपको नाइट मोड का ऑप्शन देखने मिल जाता है, शॉर्टकट्स इस जगह पे आपको देखने मिल जाता है, अपने वॉच के लिए दूसरा कुछ, और बहुत सारे ऑप्शन इस जगह पे आपको देखने मिल जाएगा। और नेक्स्ट जो फीचर है हेल्थ फीचर के अंदर, इसके अंदर स्लीप ट्रैकिंग हो और इस जगह पे मेंटल वेलबींग का ऑप्शन देखने मिलता है। तो इस जगह पे आप क्लिक करके अपना जो है एक लॉगिन कर सकते हैं। और इस जगह पे अपना जो मोमेंट है, मोमेंट के हिसाब से एक चीज़ आप इसके अंदर सेट कर सकते हैं। जब इस चीज़ को आप सेट कर लेंगे, सेट करने के बाद आपका फ़ोन इसका एनालाइज करेगा और कुछ दिन के बाद इसका रिजल्ट आपको दिखाएगा। ऐसा नहीं आपने किया और तुरंत ही आपको बताएगा। और इसके बाद आप न्यूट्रल में किसके ऊपर रहना चाहते हैं तो कंटेंट इसको आपको सिलेक्ट करना पड़ेगा। इस जगह पे हेल्थ है, फिटनेस है, सेल्फ केयर है, फ्रेंड्स है, फैमिली है, तो इसके अंदर भी कौन सा आप रखना चाहते हैं उसके ऊपर रख के डन करेंगे। तो डन करने के बाद ये आपको कुछ दिन के बाद बताएगा जो इसका जो डिटेल्स है और आपने जो न्यूट्रल सेट किया था किस मोमेंट के हिसाब से वो आपको बताएगा। और इसके अंदर आपको दो ऑप्शन देखने मिलता है, एक है थोड़े टाइम्स के लिए, दूसरा है पूरा डे दिन के लिए। तो एक दिन के लिए भी आप लोग इसके अंदर ट्राई कर सकते हैं। और हेल्थ के अंदर आपको देखने मिलता है मेडिकेशन, और मेडिकेशन को यूज़ कर सकते हैं अगर आप एक बीमार है आप इसके अंदर एक मेडिकेशन सेट करके रखना चाहते हैं, दिन के अंदर दो बार तीन बार अगर दवाई लेना चाहते हैं, इसके ऊपर ऐड मेडिकेशन के ऊपर क्लिक करना पड़ेगा, जो भी आपका मेडिकेशन का नाम है देना पड़ेगा और उसके बाद नेक्स्ट नेक्स्ट करके और टाइम आपको सेट करना पड़ेगा कौन सा दवाई कौन सा टाइम के अंदर लेना चाहते हैं। तो ये सारे चीज़ अगर इसके अंदर सेट कर देंगे, दिन के अंदर वो रिमाइंडर के जरिए से अलार्म बजेगा और आपका आईफोन आपको याद दिलाएगा जो दिन के अंदर कितना टाइम आपको दवाई लेना है। नेक्स्ट जो फीचर है वो है सेटिंग्स और Screen Time. Screen Time के अंदर जो है दो काफ़ी यूज़फुल फीचर दिया है। पहला तो स्क्रीन डिस्टेंस। स्क्रीन डिस्टेंस का जो यूज़ है, अगर आपके घर के अंदर बच्चे हैं, जो ऐसे ही हमारे घर के बच्चे फ़ोन के अंदर घुस जाते हैं तो आंखों का प्रॉब्लम आता है, तो इसको ऑन रख के जब इसको यूज़ करेंगे तो बहुत ही नज़दीक से देखने से स्क्रीन के अंदर पॉपअप आएगा स्क्रीन डिस्टेंस और स्क्रीन जो है ब्लैक हो जाएगा। तो ये फीचर जो है काफ़ी यूज़फुल है, ज़रूर आपके आईफोन के अंदर यूज़ कीजिए अगर आपके घर के अंदर बच्चे सीनियर सिटीजन है। इसके बाद जो नेक्स्ट है आपको कम्युनिकेशन सेफ्टी के अंदर देखने मिलता है और इस सेफ्टी जब ऑन करके यूज़ करेंगे, अगर आप ऑनर है आईफोन का, आपके पास एक से ज़्यादा डिवाइस है और अगर इस डिवाइस के अंदर आपके बच्चे भी यूज़ करते हैं तो किसी को अगर फ़ोटो कुछ मैसेज वगैरह भेजता है तो आपसे परमिशन पूछेगा, अगर आप अलाउ करेंगे तब ये सेंड होगा, नहीं तो ये सेंड नहीं होगा। तो ये फीचर काफ़ी यूज़फुल है। नेक्स्ट जो सेटिंग है privacy security. Privacy and security के अंदर जैसे ही जाते हैं नीचे आपको देखने मिलता है सेंसिटिव कॉन्टैक्ट वार्निंग। तो ये मुझे जो है इस जगह पे इसको ओपन करने का ऑप्शन देखने नहीं मिल रहा है, लेकिन ये मुझे iPhone 13 के अंदर मिल रहा है। तो कभी-कभी जो है ग्लिच हो जाता है। तो जैसे मैं इसके अंदर आता हूँ तो इसके अंदर जो इसको ऑन करता हूँ तो ऑन करने से आपका फ़ायदा है, अगर आपके फ़ोन के अंदर कोई भी मतलब गलत चीज़, कोई भी गंदे चीज़ अगर फ़ोटो वगैरह इस तरह का आता है तो इस जगह पे जो है इसको वार्निंग करता है। और इस जगह पे एयर ड्रॉप से कोई अगर भेज दिया तो वार्निंग का आएगा, और इस जगह पे कॉन्टैक्ट के जरिए से आएगा, मैसेज के जरिए से, और इसके अंदर वीडियो मैसेज के जरिए से, तो ये सारे चीज़ इस जगह पे ऑन हो जाएगा। तो इसको ऑन रखिए ताकि आपके फ़ोन के अंदर गंदे चीज़ ना आए, तो इसकी वजह से इसको ऑन रखना काफ़ी ज़रूरी है। और नेक्स्ट इसके अंदर आपको देखने मिलता है फ़ोटो। जैसे आप फ़ोटो के अंदर जाएंगे, जाने के बाद इस जगह पे देख सकते हैं एक आइकन आपको चेंज देखने मिलेगा जो ए पीपल है। तो जैसे इसके ऊपर क्लिक करते हैं ये रीड कर देता है, लेकिन इस जगह पे रीड किया प्लांट, प्लांट रीड किया, लेकिन कौन सा प्लांट है ये रीड नहीं किया। तो मतलब जब इसको क्लोजअप से लेंगे काफ़ी नज़दीक से तो ये प्लांट जो है सही से आप लोगों को बताएगा। तो ज़रूर आप लोग इसके बारे में ट्राई करना, जो काफ़ी यूज़फुल फीचर है। इसके अंदर और एक चीज़ देखने मिलता है, जैसे काफ़ी पुराना मैं एक फ़ोटो लिया मैंगो, और इस मैंगो को जैसे ही लिया इसके अंदर वो पीपल वाला पहले देखने मिला था, जैसे और एक बार बैक कर देता हूँ तो जैसे ओपन किया तो देख सकते हैं ये भी पीपल का आ गया। इसके ऊपर क्लिक करने के बाद इस जगह पे आपको प्लांट ही देखने मिल रहा है, मैंगो नहीं। तो मतलब इसको और क्लोजअप से लेना पड़ेगा, नहीं तो इसके अंदर इम्प्रूवमेंट होना चाहिए ताकि क्लियर ही बताएगा ये कौन सा चीज़ है, कौन सा मैंगो है या कौन सा पेड़ है। और इसके साथ अगर कुछ एनिमल्स का फ़ोटो भी लेते हैं, लेने के टाइम पे भी इस जगह पे वो एनिमल्स का लोगो आ जाएगा और बताएगा कौन सा एनिमल्स है। तो ज़रूर इस फीचर को आप लोग यूज़ करना और बताना क्या ये फीचर किस तरह का आपको देखने मिल रहा है। और इसके बाद जो नेक्स्ट आपको देखने मिलता है वो है टाइमर। और टाइमर्स के अंदर जब जाते हैं तो मल्टीपल टाइमर्स इस जगह से आप स्टार्ट कर सकते हैं।
एक के बाद एक स्टार्ट करेंगे तो आपका स्क्रीन के अंदर ये चीज़ आपको देखने मिल जाएगा इस डायनामिक आइलैंड के अंदर। और अगर दूसरा फ़ोन है तो आपका स्क्रीन जब लॉक करेंगे, लॉक करने के बाद इस जगह से शो होगा और इस जगह से इस चीज़ को आप मैनेज कर पाएंगे। इसके बाद आपको कैमरा के अंदर तीन चार नए चीज़ देखने मिलेगा। इसके लिए आपको सबसे पहले जाना पड़ेगा सेटिंग्स। सेटिंग्स में जैसे जाते हैं इसके बाद आपको देखने मिलता है कैमरा। कैमरा के अंदर जाने के बाद ये फॉर्मेट पहले आपको चेंज देखने मिलेगा। ये video record, slow motion, cinematic formats, तो ये सारे चीज़ पहला तो आपको चेंज देखने मिलेगा। इसके बाद जैसे फॉर्मेट्स के ऊपर क्लिक करते हैं, क्लिक करने के बाद इस जगह पे आपको देखने मिलता है रॉ रेजोल्यूशन कंट्रोल, इसको आपको ऑन करना है। इस जगह पे मिलता है प्रो डिफ़ॉल्ट और इसके ऊपर जब जाएंगे तो इस जगह पे आपका साइज बताएगा, जो कौन सा मेगापिक्सल के ऊपर कौन सा फोटो लिया तो कितना साइज होगा फोटो का, वो इस चीज़ आपको बताएगा। और इस चीज़ आगे जाके मैं आपको बताऊंगा कैमरा के अंदर जो किस तरह से इसको यूज़ करना है। इसके बाद जो नेक्स्ट आपको देखने मिलेगा वो है अपना वीडियो रिकॉर्ड के अंदर एक नया चीज़ दिया है लॉक वाइट बैलेंस। तो अगर आपको इसका नीड है तो ऑन रख सकते हैं, नहीं तो ऑफ भी रख सकते हैं। इसके बाद आपको देखने मिलता है लेवल। लेवल को यूज़ करना वो कैमरा के अंदर काफ़ी यूज़फुल है। ओपन करने के बाद आपका कैमरा का स्क्वायर ऊपर नीचे है तो एक लेवल पे नहीं है, तो उसे रखने के आपका लेवल जो है सही कर सकते हैं। और इसके बाद जैसे मैं आपको बताया था तो मैं रॉ का और होल्ड करने के बाद तीन ऑप्शन आपको देखने मिलेगा, H E I F max, raw twelve और रॉ मैक्स। तो कौन सा फोटो लेंगे उस हिसाब से साइज आपको देखने मिलेगा फॉर्मेट के अंदर। तो लगभग इसका जो साइज है तो 75 एम बी तक इसका साइज हो जाएगा, उस हिसाब से अपना फोटो वीडियो आप ले सकते हैं। और नेक्स्ट इसके अंदर जो चेंजेस आपको देखने मिलेगा Family sharing के अंदर, जैसे आप जाते हैं, जाने के बाद नाम के ऊपर टैप करते हैं, टैप करने के बाद इस जगह पे आपको देखने मिलता है Family sharing. और Family sharing के अंदर जो है आपको आप शेयर कर पाएंगे अपना सब्सक्रिप्शन, आपने जो बाई किया है उस चीज़ को शेयरिंग कर पाएंगे। तो Family sharing के अंदर ये नया ऑप्शन आपको देखने मिलता है। नेक्स्ट इसके अंदर जो देखने मिलेगा FaceTime. FaceTime के अंदर एक फीचर आपको देखने मिलता है। जैसे FaceTime के अंदर जाते हैं तो इस जगह पे आपको साइलेंट अननोन कॉलर्स, तो इसके अंदर जाके इस चीज़ को आप ऑफ रख सकते हैं। इसको रखने से फ़ायदा है, अगर आपका ईमेल आईडी किसी को पता है FaceTime का, वो कभी भी अगर कॉल करना चाहते हैं तो वो कॉल नहीं कर पाएगा, जो कॉन्टैक्ट लिस्ट के अंदर है वही कॉल कर पाएगा। इसके बाद FaceTime के अंदर जो कॉलिंग है वो काफ़ी इंप्रूव बनाया है। FaceTime के अंदर आपको देखने मिलता है जैसे बैकग्राउंड में एनिमेशन काफ़ी बढ़िया लुक वाला देखने मिलता है। जैसे आपको इसको होल्ड करते हैं, होल्ड करने के बाद हार्ट वाला अगर करना चाहते हैं तो इस जगह पे हार्ट का ऑप्शन आपको देखने मिल जाएगा। लाइक करना चाहते हैं तो इस जगह पे लाइक कर सकते हैं, डिसलाइक करना चाहते हैं तो डिसलाइक कर सकते हैं। और इस जगह पे गुब्बारे जो है उड़ते जाएगा तो काफ़ी एनिमेशन बढ़िया आपको देखने मिलता है। इस जगह पे वाटर वाला जो बैकग्राउंड में वाटर जो बैकग्राउंड में वाटर चल रहा है। और इस जगह पे जो है आपका काफ़ी ऊपर से मतलब एक स्वागत वाला सीन और इस जगह पे जो है बैकग्राउंड में काफ़ी लाइटिंग इफेक्ट वाला। तो अगर दो फिंगर से ही करेंगे तो ऐसा नहीं, इस जगह पे ऑप्शन आएगा तो इसको आपको होल्ड करना पड़ेगा। जब इस चीज़ को आप होल्ड करेंगे, होल्ड करके स्क्रीन के ऊपर रखेंगे तो ऑप्शन आ जाएगा। इसके बाद जो नेक्स्ट आपको देखने मिलेगा Safari. Safari के अंदर जैसे जाते हैं दो टैब आपको देखने मिलता है, पहला तो सिंगल टैब, इसके बाद प्राइवेट। तो प्राइवेट टैब के अंदर जैसे जाते हैं इस जगह पे आपका फेस आईडी पूछेगा। अगर फेस आईडी डालेंगे तभी अनलॉक होगा, नहीं तो इसको यूज़ नहीं कर पाएंगे। इसका मतलब प्राइवेट चीज़ अगर आप रखना चाहते हैं, आपके अलावा इसको कोई यूज़ नहीं कर पाएगा, तो एक अलग टैब एप्पल ने दिया है प्राइवेट। और Safari के अंदर जब डबल ए के ऊपर टैप करते हैं तो इस जगह पे आपको प्राइवेट रिपोर्ट और इस जगह पे website settings, request desktop website और इस जगह पे हाइड टूल्स। और इसी जगह से जब वेबसाइट सेटिंग के ऊपर ऐड करेंगे तो इस जगह पे जो है अपना माइक, अपना कैमरा, अपना लोकेशन इस जगह से आप इसको टर्न ऑन टर्न ऑफ कर सकते हैं, जो इस जगह पे आपको देखने मिलता है। और नेक्स्ट इसके अंदर कॉलिंग, कॉलिंग के अंदर एक फीचर जो है वो इंडिया के अंदर यूजेस नहीं है, फिर भी मुझे देखने मिल रहा है, वो है वॉइस मेल के अंदर। जैसे वॉइस मेल के अंदर जाता हूँ, जो मुझे इनकमिंग कॉल आया है तो इस जगह पे जो है ये चीज़ शो हो रहा है। और जब ये वॉइस के ऊपर जब मैं क्लिक कर रहा हूँ तो जैसे रिकॉर्डिंग के जैसा मुझे सुनाई दे रहा है। क्या आप लोगों के फ़ोन के अंदर ये चीज़ है या नहीं, ज़रूर आप लोग बताना कमेंट सेक्शन में। नेक्स्ट चेंजेस आपको Fitness के ऊपर देखने मिल जाएगा। Fitness के ऊपर जो है थोड़ा सा इसके अंदर इम्प्रूव किया है और इसके अंदर इसका जो है डिटेल्स इस जगह पे आप देख पाएंगे, चाहे इसके अंदर वॉकिंग हो, साइकिल ट्रैकिंग और ये जो एनिमेशन, ये भी काफ़ी नए चेंजेस आपको नए कलर्स देखने मिल जाएगा। और इस जगह से जो है आप इसको शेयरिंग कर पाएंगे। गेट शेयरिंग के ऊपर क्लिक करके इस जगह से आप इनवाइट कर सकते हैं। तो काफ़ी कुछ इसके अंदर भी आपको नया इम्प्रूव देखने मिलेगा। इसके बाद आपको देखने मिलेगा FreeFrom के अंदर। FreeFrom के अंदर जो इम्प्रूव देखने मिलेगा, जैसे आप एक हार्ट बनाना चाहते हैं, स्क्वायर बनाना चाहते हैं, राउंड शेप बनाना चाहते हैं, तो जो भी इसके अंदर एक शेप बनाना चाहते हैं तो इस तरह से आप बना सकते हैं। इसके लिए आपको होल्ड करना पड़ेगा, प्रेस एंड होल्ड करके रखेंगे तो ये चीज़ आपको देखने मिलता है। इसके बाद जो आपको चेंजेस देखने मिलेगा वो है Translate के अंदर। Translate यूज़ करने के लिए काफ़ी यूज़फुल फीचर है Translate। जैसे किसी को सुनने में प्रॉब्लम है, किसी को बोलने में प्रॉब्लम है, बोलने में जिन लोगों का प्रॉब्लम है वो लोग लिख के भेज सकते हैं। जिन लोगों को सुनने में प्रॉब्लम है अगर आप उसको लिख के भेजेंगे तो जब इस वॉइस के ऊपर क्लिक करेगा माइक के ऊपर तो वो प्ले हो जाएगा जो आपने क्या क्या लिखा है। तो जैसे इसके अंदर कुछ अगर लिखता हूँ हेलो my friend, तो जैसे आपने डन कर दिया, डन करने के बाद उसके सामने लेके जाके सुनाएंगे तो ये जो है प्ले हो जाएगा।
Hello, my friend.
तो काफ़ी यूज़फुल फीचर है Translate के अंदर। इसके बाद आपको देखने मिलता है वॉच फेस। अगर आप लोगों के पास वॉच है तो काफ़ी नए नए कलर्स आपको देखने मिल जाएगा। और ये जो है आपको अल्ट्रा 2 के अंदर ये फेस भी आपको देखने मिलता है और इसको यूज़ करना और नाइट के टाइम पे ऑटो नाइट पे चला जाएगा। आपको जो है क्राउन को घुमा के नाइट पे जाने की ज़रूरत नहीं पड़ेगा। और इस जगह पे काफ़ी सारे फिल्टर्स भी आपको देखने मिलता है और काफ़ी सारे वॉच फेस भी आपको देखने मिलता है, इसको यूज़ कर पाएंगे। और वॉच के लिए प्रॉपर एक वीडियो बनाया सारे फीचर के बारे में, तो उस वीडियो को जाके भी आप लोग चेकआउट कर सकते हैं। और जैसे वेदर ऐप्स के अंदर जाते हैं तो वेदर ऐप्स के अंदर काफ़ी ज़्यादा इम्प्रूव किया है। जैसे इसके ऊपर क्लिक करते हैं तो कौन सा सिटी कौन सा कंट्री के अंदर है, तो इस जगह का वातावरण क्या है वो इस जगह पे आपको बताएगा। और इसी जगह से डायरेक्ट आपका न्यू बिल्ड मैप के ऊपर इस जगह से आप देख सकते हैं। और इसके ऊपर डन करने के बाद ये चीज़ आपको दिखाएगा। और इसके नीचे जैसे जाएंगे इसके ऊपर आपका जो दिन का टेम्परेचर क्या है, दिन के अंदर गर्मी है ठंडा है, जो भी डिटेल्स है इस जगह पे शो होगा इसका लिस्ट। और इसके नीचे जाएंगे तो मून के अंदर एक चीज़ आपको देखने मिलेगा, ये आपको लेफ्ट राइट करने के बाद किस जगह पे रात है किस जगह पे दिन है, तो ये चीज़ आप इसके अंदर देख पाएंगे जो आपका टाइम और डेट के हिसाब से। और इस जगह पे और एक चीज़ आपको देखने मिलता है डिस्टेंस। आप अगर इंडिया में है, अमेरिका के अंदर इस तरह से आप देख रहे हैं तो इसके अंदर क्या होगा, कितना हज़ार किलोमीटर का डिस्टेंस है तो इस जगह पे ये बताएगा। और इसके बाद नेक्स्ट आपको चेंज देखने मिलेगा पॉडकास्ट के अंदर। इसके अंदर आपको नए नए एपिसोड नए नए चीज़ आपको देखने मिलेगा। और इसके साथ एप्पल कार प्ले के साथ भी यूज़ कर पाएंगे। और शेयरिंग के अंदर जो है अपना एप्पल कार प्ले के अंदर म्यूज़िक भी यूज़ कर पाएंगे। अगर अपना म्यूज़िक शेयर करना चाहते हैं, शेयरिंग करना चाहते हैं तो कार प्ले के साथ भी शेयर कर पाएंगे। और iOS 17 के अंदर काफ़ी नए नए विजेट आपको इस जगह पे देखने मिलता है। अपने हिसाब से इस विजेट को सेट कर सकते हैं। अगर क्लॉक के ऊपर आप क्लिक करते हैं तो इस जगह पे नए नए क्लॉक का भी आपको लोगो देखने मिलता है। और जो भी अपने ऐप्स वगैरह ओपन किया है तो इस जगह पे शो होगा। और इस जगह पे आके आपका बैटरी परसेंटेज वगैरह और इस जगह पे आपका जो भी एप्लीकेशन है ये एप्लीकेशन का पूरा की पूरी इस जगह पे शो होगा। तो आप लोग इस विजेट को जो है ऐड कर पाएंगे। तो iOS 17 के अंदर काफ़ी नए नए फीचर, काफ़ी नए नए चेंजेस आपको देखने मिल जाएगा। तो ज़रूर आप लोग इसको डाउनलोड और इंस्टॉल कर सकते हैं। और छोटे-छोटे फीचर को भी रीड करना है तो डिस्क्रिप्शन के अंदर लिंक डाल दूंगा, उन वीडियो को भी जाके आप लोग चेकआउट कर सकते हैं। तो इसके अंदर मैं काफ़ी सारे फीचर के बारे में भी बताया, इन सारे फीचर को जाके भी आप लोग एक एक करके चेकआउट कर पाएंगे। और इसी तरह वीडियो को देखने के लिए प्लीज़ मेरे चैनल को लाइक, सब्सक्राइब, शेयर जरूर कीजिए और बेल की नोटिफिकेशन कॉल पे रखिए, जब मेरा वीडियो आएगा तो आप लोगों के पास नोटिफिकेशन पहुंच जाएगा। नेक्स्ट वीडियो के अंदर फिर मिलेंगे। Good bye.